Hello everyone, welcome to Electrical Object Academy. Friends, ये क्वेश्चन गेट में पूछा गया था 2005 में। आइए इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले आपको दिख रहा होगा ये टेन ओम और टेन ओम है, ये दोनों पैरेलल में कनेक्टेड हैं। तो एक अलग सा सर्किट बनाते हैं और उसको सॉल्व करते हैं। एक हंड्रेड वोल्ट की बैटरी, एक रेजिस्टेंस, और यहाँ पे हम क्या करते हैं टेन ओम और टेन ओम को सॉल्व कर लेते हैं, टेन पैरेलल टेन। यहाँ पे रेजिस्टेंस की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। यहाँ पे हंड्रेड वोल्ट की बैटरी की गिवन है और ये एट एम्पियर करंट यहाँ से फ्लो हो रही है। तो जब आप टेन पैरेलल टेन को सॉल्व करेंगे तो आपको मिल जाएगा ten multiply by ten upon ten plus ten equal to twenty, और यहाँ से आ जाएगा ये फाइव ओम। फ्रेंड फिर से सर्किट को ड्रॉ करते हैं और हमने जो भी वैल्यू फाइंड आउट करी थी पैरेलल की वो यहाँ पे पुट कर देते हैं। यहाँ पे ये हमारी वैल्यू आई थी फाइव ओम, ये वैल्यू आर है, ये हंड्रेड वोल्ट की बैटरी है और यहाँ से करंट फ्लो हो रही है एट एम्पियर की। तो I equal to V upon R से हम इसमें वैल्यू पुट कर देते हैं। We given है हंड्रेड वोल्ट और आर गिवन है आर प्लस फाइव, क्योंकि ये दोनों सीरीज में कनेक्टेड हैं और इस करंट की वैल्यू गिवन है आपको कितना एट एम्पियर। ठीक है, अब आगे इसको सॉल्व करते हैं तो कितना आगे हमारे पास hundred upon R plus five equal to eight. Cross multiply कर लीजिए तो मिल जाएगा hundred equal to eight R plus forty. यहाँ से मिल जाएगा eight R equal to sixty और आर इक्वल टू मिल जाएगा सेवन पॉइंट फाइव ओम। मीन्स इसमें हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा एक बार देख लेते हैं। इसमें हमारा ऑप्शन नंबर जो हमारा सी है वो उसमें करेक्ट हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.